हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। पहली भी मेंटल एबिलिटी की क्लासेस आ चुकी है, अगर आप उसे देखना चाहते हो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पे C D P, G K G S, computer, reasoning सारे लिंक आपको वहाँ से देखने को मिलेगा। आप चैनल के प्लेलिस्ट से भी जाकर चीज़ों को देख सकते हो। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले रिचुअल्स के अकॉर्डिंग हम लोग चलेंगे। यहाँ पे आपको कुछ नाम दिखाई दे रहे होंगे, कुछ इमेजेस दिखाई दे रहे होंगे। इन्होंने बिल्कुल पिछले दिन जो क्वेश्चन पूछा गया था ना, उसका आंसर बिल्कुल करेक्टली दिया है। तो इन सारे लोगों को टोकरी भर के बधाई, ये जीवन में खूब आगे बढ़ें ऐसी मेरी कामना है, शुभकामना इन लोगों को है। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। वेरी फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, अगर 9 को 25 लिखा जा रहा है तो 49 के बाद क्या आएगा? तो देखिए बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे मैं आपको 9 और 25 लिखकर दिखाता हूँ, दोनों के बीच क्या रिलेशन है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये 3 का स्क्वायर है, ये 5 का स्क्वायर है। इसी तरह से आप यहाँ देखो 49 लिखा हुआ है, यानी कि ये क्या है, 7 का स्क्वायर है। तो अगला जो टर्म आएगा, आप यहाँ पे देखो 3 का स्क्वायर, 5 का स्क्वायर, 7 का स्क्वायर, अगला बार आएगा 9 का स्क्वायर। क्यों? क्योंकि देखो आप ऐसे समझो, ये 3 का स्क्वायर हुआ ना, ये हुआ 5 का स्क्वायर और ये हुआ 7 का स्क्वायर। इसके बाद देखिए जो नंबर आएगा ना, वो आएगा ऑड नंबर 3, 5, 7 और ये आएगा 9 का स्क्वायर, जो कि कहाँ है, 9 का स्क्वायर 81 आता है, जो कि आपको मिलेगा ऑप्शन नंबर बी में। तो बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, बी के साथ आपको जाना था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी वंटी दबा देना है आपको, पैसे नहीं लगते हैं, कर दो, लाइक भी कर दो और सब्सक्राइब का भी बटन दबा दो आप। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 43 में क्या पूछा गया है, अगर 12 को 35 लिखा जाता है तो 16 को क्या लिखा जाएगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, मैं इसे सॉल्व कर देता हूँ। देखिए 12 और 35 का रिलेशन हम लोग सबसे पहले देखेंगे। तो देखो दोनों में ना एक जो लिंक है वो 6 का लिंक है, 6 का लिंक है। यहाँ पे आप देख सकते हो 6 into two is equal to twelve and thirty five को आप लिख सकते हो 6 to the power two minus one, यानी 6 का स्क्वायर कितना आ जाएगा, 36 माइनस 1, जो कि रिजल्ट आपको क्या मिलेगा, 35। तो इन दोनों को आपने डिकोड कर लिया, तो उसी तरह से 8 को आपको डिकोड करना है। तो देखिए यहाँ पे क्या था, ये था 6 गुना 2। अब 8 को तो आप 2 गुना 8 भी लिख सकते हो, हम लोग लिखेंगे 8 इंटू टू, जो कि क्या आएगा, 16 आएगा। अब अगले टर्म की तरह 8 का स्क्वायर कर दोगे, उसमें माइनस वन कर देना है आपको। 8 का स्क्वायर आता है 64, 64 में अगर आप 1 माइनस कर दोगे रिजल्ट मिलेगा 463, यानी कि ऑप्शन डी के साथ आपको जाना था। तो हम लोग क्या करेंगे, 63 आप आंसर को लॉक करोगे, डी का आपका आंसर सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन के लिए, और अगला क्वेश्चन का जो लिंक है, आप यहाँ से देख सकते हो और यही क्वेश्चन ऑफ द डे रहने वाला है। जी हाँ, आई रिपीट, ये क्वेश्चन ऑफ द डे है। आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर कर देना है। थोड़ा सा एक्सप्लेन आप कर दोगे तो बड़ा अच्छा होगा। जो नहीं जानते आंसर वो आपके आंसर को देखेंगे। और प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो आंसर सही जिन्होंने बताया हो आपको समझ में आ जाए, प्लीज़ उनके कमेंट को लाइक जरूर कर दें। उन्हें अप्रिसिएशन की भी ज़रूरत होती है, मुझे भी ज़रूरत होती है। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया है, प्लीज़ कर दीजिए। नीचे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको मिलेगा कमेंट बॉक्स में, वहाँ से आप हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हो टेलीग्राम चैनल पर भी। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 46 की ओर। एक्चुअली 45 45 दो बार हो चुका है, खैर रहने देते हैं। दो बार कैसे हुआ I don't know, रहने देते हैं। 46 की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 46 को हम लोग सॉल्व करेंगे। उससे पहले आपको बता दूं, अगर आप नोट्स लेना चाहते हो मेरे हैंड रिटन, तो 499 में आपको मेरे हैंड रिटन नोट्स मिल जाएंगे। ईमेल आईडी यहाँ पे दिख रही होगी आपको, yourmithunsingh@gmail.com पे देख लीजिए। और इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I Mithun Singh, वहाँ पे आप नोट्स मेरे हैंड रिटन नोट्स ले सकते हो। मैंने आर्मी स्कूल खुद क्रैक किया हुआ है, तो मैंने शॉर्ट नोट्स बनाए हैं जो कि आप आराम से 20-30 दिनों में आराम से पढ़कर इसे क्रैक कर पाओगे। वन मोर थिंग, अगर आप aps के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लेने में इंटरेस्टेड हो तो सौ रुपये में आप जो है इस पेपर को परचेज कर सकते हो। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 46 को हम लोग सॉल्व करेंगे। देखिए बंच क्या है, bunch is collection of keys, यानी कि बहुत सारा जो कीज होगा उसे हम लोग बंच बोलते हैं, पहली बात। उसी तरह से यहाँ पे आपको जो है रिलेशन ढूंढना है। यहाँ पे क्या होगा, कोई वो सिंगुलर होगा और उसका जो बहुत सारा होगा ना मैनी, वो मैनी कलेक्शन होगा, वो यहाँ पे होना चाहिए। तो कंपटीशन का जो बंच है वो टीम नहीं बनेगा, ये तो कटा। पैक का हाउंड भी नहीं होगा और बी का बीहाइव भी नहीं होगा। देखिए फ्लावर क्या है ना, फ्लावर में फूल है एक और ये सा-, बहुत सारे फ्लावर मिल जाएंगे तो वो बुके बन जाएगा, यानी कि हमारा राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। फिर से आप चीज़ों को देख सकते हो, डाउट हो तो कमेंट करके पूछ सकते हो। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 47, प्रॉफिट का लॉस है, यानी कि देखो जस्ट अपोजिट है यहाँ पे, जस्ट अपोजिट, तो इसका जो राइट आंसर क्या होगा, सक्सेस का फेल्यूर हो जाएगा। सिंपल सा क्वेश्चन का ये आंसर होगा, A is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, सैपलिंग। सबसे पहले आप सैपलिंग को समझ लो। सैपलिंग छोटा पौधा को बोला जाता है जो कि अभी तुरंत पैदा हुआ हो। जैसे आप न्यू बॉर्न बेबी बोलते हो ना, न्यू बॉर्न बेबी, तो उसी तरह से न्यू बॉर्न बेबी की तरह आप समझ लो कि ट्री जो है ना, जब बच्चा होता है बिल्कुल न्यू बॉर्न होता है, उसे सैपलिंग बोला जाता है। तो सैपलिंग बड़ा होकर ट्री बनता है। तो इसी तरह से आपको ये बताना है कि आगे बढ़कर क्या होगा। तो देखिए बड, कली से क्या बनेगा, फ्लावर बनेगा, यानी बड से क्या बन जाएगा, फ्लावर बन जाएगा, यानी कि C is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। अब आप यहाँ पे देखो, ये जो सुपरवाइजर होता है ना, वर्कर, बहुत सारे वर्कर इसके अंडर काम करते हैं, यानी कि सुपरवाइजर के अंडर में कौन आएगा, वर्कर्स आएगा अंडर में, इसके अंडर कंट्रोल में काम करेगा। तो उसी तरह से बहुत सारे जो हैं क्लर्क जो है ना, वो ऑफिसर के अंडर काम करते हैं। ऑफिसर इनका क्या हो गया, बॉस हो गया, यानी कि E is the right answer. Finally E answer आ चुका है हम लोगों के लिए।
अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। सबसे पहले टिमिड मतलब होता है डरपोक, इसे आप कवार्ड भी बोल सकते हो। यहाँ पे देख लो, एक और इसका मैं आपके लिए वोकैब तैयार कर दूँ। और यहाँ पे एस है, तो देखिए जो गधा होता है ना वो होता है डरपोक। उसी तरह से कनिंग, कनिंग का मतलब होता है दुष्ट, दुष्ट प्रवृत्ति का, लालची, ठगने वाला। तो यहाँ पे एंट तो मेहनती जानवर है, मेहनती जीव है ये। और रैबिट तो बड़ा तेज़ जानवर है। और हॉर्स क्या है, वो अपने काम से काम रखने वाला मेहनती इंसानों में से एक है, आई मीन जानवरों में से एक है। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा फॉक्स। आपने देखा होगा फॉक्स की बहुत सारी कहानियाँ आपने पढ़ी होगी कि कैसे ये अदर जानवर को बेवकूफ़ बनाकर चीज़ें कर लेता है। तो चलिए वीडियो यहीं तक रहेगी। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। पीछे में कंस्ट्रक्शन का काम शुरू हो चुका है, आगे फिर क्लासेस देखता हूँ कब मैं ला पाता हूँ। तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर जरूर कर दें। Thank you so much watching this video. Have a good day.